है गाईज इट्सक्राइब और जैसे के आप सब जानते हैं कि गेमिंग स्मार्टफोन इंडस्ट्री बहुत ही तेजी से राइस कर रही है और इस साल का सबसे पहला गेमिंग फॉन हमें न्यूबिया की तरफ से देखने को मिला है आप जानते ही होंगे कि न्यूबिया ने सबसे पहला फोन बनता है जो की 144 हर्ड की रिफ्रेश्ट डिस्प्ले के साथ मार्केट में उत्रा है तो न्यूबिया अपनी ओवर्किल स्पेसिकेशन के साथ बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मस डिलिवर करने के लिए माना जाता है और इस साल भी उन्होंने ऐसा ही किया है न्यूबिया अपने गेमिंग स्मार्टफोन की मार्केट में रेड मैजिक के साथ उत्रा था उसके बाद उन्होंने रेड मैजिक मार्स, रेड मैजिक 3 और रेड मैजिक 3S 2020 में रिलीज किये और इस साल सबसे पहले अपना गेमिंग स्मार्टफोन लेके आ गया है न्यूब आता है 6.65 इंच की Full HD Plus AMOLED डिस्पले के साथ यह बहुत ही अच्छा और क्रिस्प पैनल है इस पैनल में आपको 240 Hz का तो touch sampling rate मिलेगा और 144 Hz का refresh rate मिलेगा आपको इसमें in display fingerprint scanner मिलेगा और यह 19.5 9K expect ratio के साथ आता है और अगर आप processor की बात करें तो इसमें Qualcomm का सबसे powerful processor दिया गया है जो की Qualcomm Snapdragon 865 है और इसके अगर RAM storage की बात करें तो यह 8 GB LPDDR5 और 128 GB UFS 3.0 storage के base variant के साथ आता है इसे उपर के variants में 12, 128, 12, 256 and 16 GB 256 GB UFS 3.0 storage दी गई है कंपनी का पहला phone बन जाता है जो की 12 और 16 GB के models के साथ आता है इसके बाद अगर हम इसकी battery के बात करें तो वहाँ भी Nubia ने कोई कसर नहीं चोड़ी है इस बार Nubia ने दी है 4500 mAh की battery वो भी 55 Watt की fast charging के साथ जो की पूरे phone को 50 मिंट में full charge करने की capacity रखता है और यह compatible है quick charge 4.0 और power delivery 3.0 के साथ Sony का IMX 686 sensor जो की F 1.8 aperture पर काम करता है यह 64 MP का sensor है और यहाँ पे जो दूसरे camera है वो दिया गया एक 8 MP का wide angle camera दो MP का micro camera तो ऐसे ही Nubia Red Magic 5G पीछे triple camera के साथ आता है और front में इसके 8 MP का F 2.2 का camera दिया गया है और अगर हम इसके कुछ amazing features की बात करें जो सरफ इसी game में मिलेंगे आपको तो इसमें आपको मिलेगी active cooling throw rotating fan within the phone इसमें एक active cooling technology दी गई है जिसमें आपको एक physical fan phone के अंदर fit किया गया है जिससे कि आपको phone कभी भी overheat नहीं होगा इसमें आपको 3.5 mm jack भी दिया गया है और इसमें low latency game screen casting option भी दिया गया है यहाँ पे आपको उपर की तरफ touch sensitive shoulder buttons भी मिलेंगे और इसमें fastest networking के लिए dual frequency GPS और Wi-Fi 6 भी दिया गया है और इसमें side pins भी है अगर आप इसे dock करके अपने TV या फिर किसी भी other device में game खेलना चाते हैं तो इसी के साथ Nubia ने अपने इस phone के साथ एक बहुत ही awesome और नया design launch करा है जो की दूर से ही देखने में आपको अलग से ही बता देगा कि यह एक gaming phone है यह design language इतनी unique है कि आपको इसे लेने के बाद बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि आपको यह ordinary phone चला रहे हैं बात करें 8 GB जो सबसे lower model है वो start होता है $543 से उसके बाद 12,128 GB start होता है $586 से और 12,256 होता है $629 से और इसका top model मिलता है 16 GB और 256 GB के साथ $750 और अगर आपको इसका transparent edition लेना है तो उसका अलग price है transparent edition का सिरफ दो ही variants में आता है 12 GB और 256 GB और 16 GB और 256 GB जहां पर 12 GB वाले का price है $658 और 16 GB वाले का price है $743 और जैसे कि आप सब जानते हैं कि new VR record तोड़ने के लिए माना जाते हैं तो इस साल भी उन्होंने अपने phone के साथ release होते ही N2 2 के सभी benchmarks का record तोड़ दिया है और अपना benchmark जो उन्होंने सैट करा है वो है $6,33,724 यह अब तक का सबसे जादा score है और इस से उपर score अब तक कोई भी mobile score नहीं कर पाया है तो अगर आप किसी gaming phone का वेट कर रहे हैं तो आपके लिए यह phone सबसे best है इसमें आपको smooth frame rate देखने को मिलेंगे quick charge battery मिलेगे और साथ में बहुत ही awesome look भी मिलेगा और इसमें active cooling भी है जिससे आप लगा तार कई घंटों तक game खेल सकते हैं तो आप मीचे comments में बताए मुझे आपको यह phone कैसा लगा और यह जल्द इंडिया में launch होगा तो आप comment करके मुझे यह भी बताए कि आप में से कौन-कौन इस phone को लेना चाहेगा तो अगर आपको यह video पसंद आई हो तो इसे like कीजिए share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए ऐसी ही awesome videos देखने के लिए thank you